जय हिंद साथियों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का गणित विषय गुरुकुल में। आज के लेक्चर में हम लोग paper number two semester number one यानी कि फर्स्ट ईयर का सेमेस्टर नंबर वन का पेपर नंबर टू के Syllabus को डिटेल में एनालिसिस करेंगे, जिसे हम लोग डिफरेंशियल एंड इंटीग्रल कैलकुलस कहते हैं। कैलकुलस यानी डेरिवेटिव और इंटीग्रेशन के बारे में आप सभी ने कक्षा बारहवीं में, क्लास ट्वेल्थ में भी बहुत डिटेल में पढ़ा हुआ है, परंतु यहाँ पे बहुत सारे एडवांस टॉपिक है जिसके साथ आपको डील करना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की यूनिट नंबर वन पे। यूनिट नंबर वन में यहाँ पे थोड़ा सा नाम लीबनिट्स थ्योरम दिया है, सीरीज एक्सपेंशन दिया है, इंटर इनडिटर्मिनेंट फॉर्म दिया है। देखिए इनडिटर्मिनेंट फॉर्म का मतलब होता है लिमिट, जो कि हम लोगों ने निकाला है। लिमिट के बारे में जाना है हम लोगों ने क्लास ट्वेल्थ में, लिमिट क्या होती है, डेरिवेटिव क्या होता है, इंटीग्रेशन क्या होता है, उन्हीं के एडवांस रूप यहाँ पे देखने को मिलेंगे। सक्सेसिव यानी सीरीज एक्सपेंशन देखने को मिलेगा, लीबनिट्स थ्योरम देखने को मिलेगा, सक्सेसिव डिफरेंशिएशन मतलब nth time nth order differentiation इसे हम लोग कहते हैं। सक्सेसिव डिफरेंशिएशन का मतलब है nth order तक जब हम लोग डेरिवेटिव लेते चले जाएंगे तो क्या फार्मूले हमारे जनरेट होंगे, इस तरीके से हम लोग इसे कहते हैं। हालांकि यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे Leibniz theorem, series expansion, indeterminate form ना लिखते हुए इसे ये रियल एनालिसिस के टॉपिक है, इसे हम लोग रियल एनालिसिस कहते हैं, या फिर आप इसे कह, कह सकते हैं कि ये डिफरेंशियल कैलकुलस के टॉपिक है। और यहाँ पे हम लोग यहाँ पे पार्शियल डेरिवेटिव भी देखेंगे। आखिरी में हम लोग इसके यूनिट नंबर फोर देखेंगे जो कि पूरा का पूरा इंटीग्रेशन के ऊपर डिपेंड होगा, तो वो इंटीग्रल कैलकुलस का पार्ट होगा। यहाँ पे डिफरेंशियल कैलकुलस के दो यूनिट हम लोग यहाँ पे पहले देख रहे हैं, यूनिट नंबर वन और यूनिट नंबर टू। यहाँ पे जो आप लोगों को सेकंड यूनिट में दिख रहा है partial derivative, asymptotes and envelope, ये यहाँ पे जो आपको टॉपिक दिख रहे हैं लिमिट एंड कंटिन्यूटी के, इसके पर टू ऑफ टू वेरिएबल। हालांकि यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हालांकि ये बहुत ज़्यादा डिटेल में यहाँ पे दिए नहीं गए। सबसे पहले Nagpur यूनिवर्सिटी की मैं अगर बात करूँ तो सबसे पहले इन्होंने जो नई बुक बनाई है, इस तरीके से आप लोगों को बुक लेनी है, ये वाली बुक है। ये जो नई बुक आई है हालांकि अच्छी है, ठीक है, इसमें एग्जाम्पल है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें इन्होंने कमी कर दी है। इसके पहले का जो Syllabus था BSc Mathematics का, बहुत अच्छा Syllabus था, उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से देखे रखा था लिमिट एंड कंटिन्यूटी पहले वन वेरिएबल के, यानी कि क्लास ट्वेल्थ के ऊपर से उन्होंने एक्सप्लेन किया था कि लिमिट क्या होता है, कंटिन्यूटी क्या होता है, डेरिवेटिव क्या होता है। फिर बाद में हम लोगों ने पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशंस को पढ़ा था, फिर बाद में सेकंड दो वेरिएबल वाले को पढ़ा था, फिर वन वेरिएबल वाले लिमिट और कंटिन्यूटी पहले पढ़ी थी, फिर बाद में सेकंड वेरिएबल वाली लिमिट कंटिन्यूटी पढ़ी थी, डिफरेंशिएबिलिटी पढ़ी थी, फिर बाद में पार्शियल डेरिवेटिव आता था। तो यहाँ पे थोड़ा सा मिक्स किया है, कचरा किया है इन्होंने, कूड़ा बना के रख दिया है। यहाँ पे जो सेमेस्टर वन है, सेमेस्टर वन का जो पेपर टू है, ये पेपर टू को इन्होंने कहीं ना कहीं टॉपिक्स तो इनको डालना है, लेकिन इनको समझ में नहीं आया कि किस तरीके से डालना चाहिए। तो ये बुद्धू है, इन लोगों ने कुछ भी बना के रख दिया है। मेरे तरफ से यहाँ पे जीरो रेटिंग मैं यहाँ पे देना चाहूँगा, क्योंकि मैं पंद्रह साल से पढ़ा रहा हूँ, तो मुझे पता है कि यहाँ पे किस तरीके से होना चाहिए था, किस तरीके से नहीं होना चाहिए था। लेकिन फिर भी Syllabus में है तो पढ़ाना तो पड़ेगा। इन लोगों को इतनी अकल नहीं है बड़े बड़े प्रोफेसर से, लेकिन इनको इतना सा इनके दिमाग में नहीं आती एक बात कि किस तरीके से आपको एनालिसिस करना चाहिए, किस तरीके से Syllabus, किस तरीके से Syllabus डिजाइन करना चाहिए, किस तरीके से बच्चों को पढ़ाना चाहिए। डायरेक्ट पार्शियल डेरिवेटिव पढ़ा रहे, लिमिट पढ़ा रहे, कंटिन्यूटी टू वेरिएबल्स की पढ़ा रहे, भैया पहले वन वेरिएबल्स तो पढ़ाओ। डिफरेंशियल डिफरेंस, अ, कैलकुलस के बारे में, इंटीग्रल कैलकुलस के बारे में सारे बेसिक टॉपिक तो दो, तब जाके बच्चे एडवांस लेवल पे किसी को एमएससी करना है, आईआईटी जैम करना है, या बहुत सारे टॉपिक्स है, किसी को आईआईटी जैम करना है, यूपीएससी में जाना है, मैथ्स ऑप्शनल लेना है, तो वो बच्चा सीढ़ी से सीढ़ी बनाएगा ना। यहाँ पे डायरेक्ट डायरेक्ट इन्होंने देखे रखे हैं, लेकिन फिर भी अपन को पढ़ना है। तो पहला है सक्सेसिव डिफरेंशिएशन, जिसे अपन nth ऑर्डर पे डेरिवेटिव निकालने के लिए काम में आता है। इसके ऊपर बहुत सारे प्रश्न आते हैं, छह नंबर डेढ़ नंबर के भी प्रश्न आएँगे, तो इसे एमपी टॉपिक करके रखेंगे हम लोग, छह नंबर के लिए आएगा। दूसरी बात है Leibniz rule for the nth derivative of the product of the two function. ठीक है, लिबनिट्स रूल के बारे में पढ़ेंगे कि लिबनिट्स रूल होता कैसा है। Actually Leibniz was a mathematician जिन्होंने nth यानी कि सक्सेसिव डेरिवेटिव के ऊपर अपना रूल दिया था कि आप किस तरीके से दो फंक्शन के nth ऑर्डर के डेरिवेटिव को निकाल सकते हैं, तो इसके बारे में भी पढ़ेंगे। Expansion of function, expansion, expansion में दो तरीके से एक्सपांशन किए जाते हैं। पहला मैक्लोरिन्स थ्योरम द्वारा, किसी भी फंक्शन का मैक्लोरिन्स थ्योरम के द्वारा हम लोग एक्सपांशन लेते हैं, और दूसरा लेते हैं टेलर्स थ्योरम द्वारा। टेलर्स थ्योरम दोनों के लिए, ये दोनों थ्योरम दो चीज़ों के लिए काम करते हैं, वन वेरिएबल और टू वेरिएबल दोनों के लिए। और यहाँ पे एक साथ दे दिया गया है, पहले आपको वन वेरिएबल वाले पढ़ाना चाहिए था, फिर बाद में सेकंड वेरिएबल वाले आगे जाके देते हैं सेकंड सेमेस्टर में या थर्ड सेमेस्टर में देते हैं। यहाँ पे दोनों एक साथ दे दिए इन्होंने, और यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। इनडिटर्मिनेंट फॉर्म में आप लोगों को लिमिट के बारे में पढ़ना है, जिसमें हम एल हॉस्पिटल रूल, यहाँ पे एक चीज की कमी है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ L hospital rule, L hospital rule, और ये आपका जेडब्ल्यू में भी है टॉपिक, और आगे बहुत ज्यादा काम में आता है इनडिटर्मिनेंट फॉर्म। यहाँ पे ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये इनडिटर्मिनेंट फॉर्म के ऊपर छह नंबर के लिए एग्जाम्पल आते हैं, डेढ़ नंबर के लिए आते हैं, मैक्लोरिन्स भी आता है, टेलर्स भी आता है, दोनों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यानी एक्सपेंशन को आपको बहुत अच्छे से करना है, लिमिट्स को भी करना है। यहाँ पे ये पूरे टॉपिक करना है चैप्टर नंबर वन के। चैप्टर नंबर टू में जैसा कि मैंने कहा फंक्शन ऑफ टू वेरिएबल के पहले फंक्शन ऑफ वन वेरिएबल आपको पढ़ना चाहिए, लिमिट क्या है, कंटिन्यूटी क्या है, इसके बहुत ज्यादा डिटेल में एग्जाम्पल्स होते हैं। बहुत अपने आप में लिमिट कंटिन्यूटी आने बहुत बड़ा एक एडवांस टॉपिक है, इतने आसानी से हम लोग इसे देख नहीं सकते, लेकिन इन्होंने रखा जरूर है यहाँ पे, लेकिन इन्होंने एक भी एग्जाम्पल नहीं लिए, इतनी मतलब बच्चों को उस लेवल पे सिखाया नहीं। जबकि आप सेकंड ईयर में, सेकंड सेमी, थर्ड सेमेस्टर में और फोर्थ सेमेस्टर में जाएँगे तो बहुत सारे ऐसे टॉपिक से टकराएँगे जहाँ पे इनकी गरज है। इनको बहुत सही तरीके से बुक छापनी चाहिए थी, बुक एडवांस लेवल पे इन्होंने कंटेंट क्रिएट करना चाहिए था और फिर निकालना चाहिए था Nagpur यूनिवर्सिटी में, लेकिन ये थोड़ा सा कचरा होता ही है, आपको पता है कि किस लेवल की यूनिवर्सिटी है। पार्शियल डेरिवेटिव के बारे में ठीक है आप लोग पढ़ेंगे, छह नंबर के लिए इस पे प्रश्न आते हैं। लिमिट कंटिन्यूटी के पहले बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते थे, अभी तो ये नाम मात्र के लिए सिर्फ डेफिनेशन देके छोड़ दी उन्होंने, ठीक है, मेरे ख्याल से इनको ही नहीं आते एग्जाम्पल्स। होमोजीनियस फंक्शन क्या होते हैं, होमोजीनियस नॉन होमोजीनियस फंक्शन क्या होते हैं, इसके ऊपर के फार्मूले होते हैं, रेगुलर्स फार्मूले वगैरह, थ्योरम्स होते हैं बहुत सारे।
इसके ऊपर के थ्योरम्स आपको करना है, इसके ऊपर के एग्जाम्पल्स आप लोगों को आएंगे, थ्योरम्स आएंगे इसके ऊपर के, इसके ऊपर के एग्जाम्पल्स आएंगे, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि यहाँ पे छः नंबर के लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है, इसे भी हम लोग इंपॉर्टेंट करेंगे। टोटल डिफरेंशिएशन क्या होता है, ठीक है, टोटल डिफरेंशिएशन मतलब हम लोग फिर बाद में चेन रूल वगैरह वगैरह लेते हैं, तो इसके बारे में भी यहाँ पे पूरा पढ़ाया गया है। चेन रूल वगैरह, first rule, second rule, first chain rule, second chain rule वगैरह वगैरह। कंपोजिट फंक्शन के बारे में आप लोगों को पढ़ाया गया है जो कि इंपॉर्टेंट होगा। कंपोजिट फंक्शन क्या होते हैं, मिक्स पार्शियल डेरिवेटिव क्या होता है, मिक्स पार्शियल डेरिवेटिव यानी कि हायर ऑर्डर डेरिवेटिव में हम लोग किस तरीके से मिक्स पार्शियल डेरिवेटिव को डील करते हैं, इसके ऊपर के भी एग्जांपल्स आएंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आखिरी में आता है एसिम्प्टोट और एनवेलप। इस एसिम्प्टोट को तो पूरा का पूरा अलग कर देना चाहिए था, और एनवेलप इसके पहले के जो पुराना Syllabus था उसमें एनवेलप को अलग करके रखा था, एसिम्प्टोट को अलग करके रखा था। हालांकि इन दोनों का एक ही चैप्टर बना दिया था। बाकी ये जो है यहाँ से लेके इतना टॉपिक, इतना जो टॉपिक है ये अलग से रखना चाहिए और ये टॉपिक को अलग से रखना चाहिए। उसका रीज़न क्या है कि बच्चे क्या करेंगे ना, जब एग्जाम में पास हो, पास होना है तो ये दोनों पे उनको बहुत भारी जाएंगे, लेकिन ये दोनों पढ़ने लायक है, बहुत सारे इंपॉर्टेंट है, तो भारी जाएंगे ये दोनों, तो बच्चे क्या कर देंगे, इसको स्किप कर देंगे। जनरली वो सोचेंगे कि हम दो तीन टॉपिक पढ़ के जाते हैं जो इंपॉर्टेंट है, हालांकि ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप हायर एग्जामिनेशन में बैठना चाहते हैं तो। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पे हम लोगों ने यूनिट नंबर वन के ये टॉपिक देखे, यूनिट नंबर टू के सारे टॉपिक देख लिए, तो दोनों में आपको समझ में आ गया है कि कौन सी इंपॉर्टेंट है, किस तरीके से होना चाहिए, किस तरीके से आपको पढ़ाई करना है। देखो आपको ज़्यादा से ज़्यादा अपने जो समय आपको मिला है उसका यूटिलाइजेशन करना है, ज़्यादा से ज़्यादा आपके पढ़ाई पे फोकस करना है। कारण क्या है कि आप लोग सोचेंगे हम कल करेंगे कल करेंगे, गणपति का सीजन चल रहा है, गणपति आके चले जाएंगे, फिर नवरात्रि का सीजन आएगा, गरबे में आप बिजी हो जाएंगे, फिर दशहरा आएगा, फिर दिवाली आएगी, और इस तरीके से आपका पूरा टाइम चला जाएगा और नवंबर दिसंबर में आपकी सेमेस्टर एग्जाम में आएगी, एग्जाम आ जाएगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करो अपनी पढ़ाई की तरफ, ठीक है। तो पूरा फोकस रहना चाहिए आपके आपके एग्जामिनेशन के, वो आपको स्ट्रेटेजी बनाना है कि क्या Syllabus हो सकता है। तीन चीज़ पे फोकस करना है कि Syllabus क्या होगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर क्या होंगे, स्टडी मटेरियल हम लोग किस तरीके से आईएमपी क्वेश्चन या प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखते हुए किस तरीके से बनाए, अपने नोट्स कैसे जनरेट करें। तो दो तीन चीज़ों के बारे में आपको क्लियरिटी होनी चाहिए, थॉट्स आपके एकदम क्लियर होने चाहिए कि किस तरीके से मेरे को पढ़ना है, किस तरीके से मुझे आगे बढ़ना है। तो यहाँ पे दो यूनिट का हम लोगों ने दे, देखा है, तीसरे यूनिट और चौथे यूनिट को भी हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं, उनके टॉपिक्स लिख लेते हैं, सब टॉपिक्स लिख लेते हैं, बने रहेंगे वीडियो के अंत तक। दोस्तों यूनिट नंबर वन और यूनिट नंबर टू का Syllabus हम लोगों ने देख लिया। यूनिट नंबर थ्री की बात करेंगे और यूनिट नंबर फोर की बात करेंगे। जैसा कि मैंने अभी बताया, अभी आप लोगों को यूनिट नंबर वन में मैंने कहा था कि आपको टेलर सीरीज आएगी टू फंक्शन की, यहाँ पे आ गई देखो Taylor series of the two variable, ठीक है। तो यहाँ पे जो मोटा मोटा है आप लोग समझ लीजिए कि यहाँ पे बस इतने टॉपिक्स करना है और ये टॉपिक करना है। अगर मैथ्स वन मैथ्स टू अभी से आप स्ट्रॉन्ग करते हुए चलेंगे कि आपका पेपर नंबर सेमेस्टर, हर सेमेस्टर में मैथ्स वन मैथ्स टू रहेंगे, ठीक है। तो अगर छह सेमेस्टर आप पढ़ाई कर रहे हैं तो बारह मैथ्स पढ़ना है, तो हर एक एक दूसरे के ऊपर डिपेंड रहेगा। आने वाला सेमेस्टर पिछले सेमेस्टर के लिए, यानी पिछला जो सेमेस्टर है वो बेस बन जाएगा आने वाले सेमेस्टर के लिए। तो जो आने वाला सेमेस्टर है, ठीक है, वो याद रखिए कि जो भी आने वाला सेमेस्टर है उस पर बहुत ज़्यादा काम रहेगा आपको पिछले जो सेमेस्टर गया है। तो पिछला जो भी सेमेस्टर गया है उसके सारे बेसिक कंसेप्ट अगर अच्छे से आपको आते हैं तो आप आने वाले हर सेमेस्टर में अच्छे से परफॉर्म कर पाएंगे। नहीं तो आपका ये है कि अगर आपको यहाँ पे नहीं समझ में आ रहा है, आपने स्किप कर दिया, सेकंड सेम में पढ़ेंगे, थर्ड सेम में पढ़ेंगे, अभी पढ़ाई नहीं करते। बहुत सारे बच्चे ये करते हैं Nagpur यूनिवर्सिटी में या कोई भी यूनिवर्सिटी में, फर्स्ट ईयर में एडमिशन तो ले लेते हैं लेकिन पढ़ाई करना कोई नहीं चाहता है ना। ठीक है, तो जैकोबियंस के बारे में बात करेंगे। जैकोबियंस बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, छह नंबर की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत सारी एग्जाम में पूछा जाता है जैकोबियंस क्या होते हैं। ठीक है, छह नंबर, डेढ़ नंबर, दो नंबर के लिए बहुत सारे इसके एग्जाम्पल्स आते हैं, दो नंबर के लिए भी आते हैं, डेढ़ नंबर के लिए भी आते हैं। इसकी प्रॉपर्टीज होती है, बहुत सारी प्रॉपर्टीज होती है और इसके एग्जाम्पल्स बहुत ज़्यादा, खास करके इसके एग्जाम्पल्स आएंगे आएंगे, भले प्रॉपर्टी एक आधी बार आए ना आए लेकिन एग्जाम्पल जरूर आते हैं। हालांकि प्रॉपर्टी भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Taylor series of the two variable, हम लोग किसी भी फंक्शन को अगर दो वेरिएबल वाला कोई भी हमारे पास फंक्शन है तो हम उसको एक्सपांड करेंगे। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मेरे पास एक आधी फंक्शन है f of x y is equal to x plus y, मुझे इसका एक्सपांशन लेना है तो क्या हो जाएगा, या ई का पावर एक्स प्लस वाई, अगर इस तरीके से फंक्शन हो ई का पावर एक्स प्लस वाई, तो अगर मुझे इसका एक्सपांशन करना है, इसकी सीरीज बनाना है, तब जाके हम लोग टेलर सीरीज का उपयोग लेते हैं, यानी टेलर्स थ्योरम का उपयोग लेते हैं। Maclaurin series, Taylor series one variable two variable के लिए काम करते हैं और ये आपको कॉम्प्लेक्स एनालिसिस में भी देखने को मिलेगा, इसलिए अभी से आप बेस कॉम्प्लेक्स एनालिसिस यानी सेमेस्टर नंबर फाइव में फाइनल ईयर में भी देखने को मिलेगा। अभी से आप अपनी जड़ें मजबूत करते हुए चलेंगे, फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के मैथमेटिक्स को एकदम से स्ट्रॉन्ग बनाएंगे, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाएंगे, फाइनल ईयर में आपको बहुत कम में आएगा। मैक्सिमा मिनिमा क्या होता है, आपने क्लास इलेवन क्लास ट्वेल्थ में, कक्षा बारहवीं में भी डेरिवेटिव में आप लोगों ने देखा था एप्लीकेशन में डेरिवेटिव के कि मैक्सिमा मिनिमा आप निकालते हैं यहाँ पे वन वेरिएबल टू वेरिएबल, तो मैक्सिमा मिनिमा भी वन वेरिएबल और टू वेरिएबल वाले होते हैं। तो इसमें हम लोगों को टॉपिक को डिस्कस करना है, वन वेरिएबल और दो वेरिएबल दोनों को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। Lagrange's method of undetermined multiplier यानी कि मैक्सिमा मिनिमा के लिए यूज करी जाती है। लेग्रांजेस मेथड का उपयोग क्या होता है, मैक्सिमा मिनिमा के लिए होता है, लेकिन एग्जैक्ट थोड़ा सा इससे डिफरेंट होता है लेग्रांजेस थ्योरम। इसके बारे में भी हम लोग सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे हमारे आने वाले वीडियोस में। और यदि आप हमारा ऑनलाइन कोर्स परचेस करना चाहते हैं सेमेस्टर वन का, तो आप हमारे एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए हमारे एप्लीकेशन में, या फिर नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन पे जो लिंक दी गई है उसमें आप क्लिक करेंगे तो आपका एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप की भी आपको लिंक मिल जाएगी, आप टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। Previous year question paper, IMPs, बहुत सारी चीज़ें हम लोग फ्री ऑफ कॉस्ट में डालते रहते हैं, आप उसका लाभ उठा सकते हैं। और यदि आप हमारा कोर्स परचेस करना चाहते हैं तो एप्लीकेशन में जाएंगे, आपको हमारा सेमेस्टर वन का कोर्स अवेलेबल हो जाएगा, आप जरूर से जाके परचेस कर सकते हैं। एक बार चेकआउट जरूर करेंगे हमारा कोर्स एप्लीकेशन में जाके। उसके बाद यूनिट नंबर फोर में इंटीग्रेशन की बात करेंगे। इंटीग्रेशन जो कि क्लास ट्वेल्थ में वैसे बच्चों को बहुत ज़्यादा परेशान करता है इंटीग्रेशन, तो इंटीग्रेशन तो यहाँ पे आना ही चाहिए। अगर आपने सोचा है कि मेरा ट्वेल्थ थोड़ा सा वीक है, ट्वेल्थ मुझे नहीं आता, कुछ नहीं आता, ऐसे से नहीं चलेगा। ट्वेल्थ में जितने भी फार्मूला है, थोड़ा से जो ट्रिग्नोमेट्री, डेरिवेटिव, इंटीग्रेशन, लिमिट, ये जो फार्मूले है इनको थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग बनाते हुए चले, क्योंकि आगे आपने बीएससी 1st year में एडमिशन लिया है, कोई हलवा नहीं है, क्योंकि फर्स्ट ईयर में अगर आप एडमिशन ले रहे हैं तो आपको इतना तो ध्यान में होगा कि बारहवीं से लेवल आए होगी। नौवीं का जो मैथ्स था वो आठवीं के मैथ से हाई लेवल का था, दसवीं का मैथ्स हाई लेवल का था, नौवीं के मैथ्स से। तो जैसे जैसे आप आगे आगे जाएंगे तो आपका मैथमेटिक्स हायर होता चले जाएगा। वैसे आपको एमएससी मैथमेटिक्स तक जाना है, आईआईटी जैम करना है या यूपीएससी करना है, ये आपका विचार है। तो रिडक्शन फार्मूले के बारे में बात करेंगे। रिडक्शन फार्मूला क्या होता है, किस तरीके से हम लोग nth पावर के इंटीग्रेशन को रिड्यूस कर सकते हैं। जैसे अभी हम लोगों ने देखा देखा था सक्सेसिव डेरिवेटिव। सक्सेसिव डेरिवेटिव में हम लोग nth ऑर्डर के डेरिवेटिव निकालते हैं, उसके नीचे nth ऑर्डर डेरिवेटिव। वैसे यहाँ पे nth ऑर्डर के किस तरीके से फंक्शन को, nth ऑर्डर के फंक्शन को किस तरीके से हम लोग रिड्यूस करके एक फार्मूला बनाते हैं, वो सब हम लोग यहाँ पे देखेंगे, जिसे हम लोग रिडक्शन फार्मूला देखते हैं। Integration of algebraic rational fraction, integration के बारे में बात करेंगे। रैशनल फंक्शन क्या होता है, इरेशनल फंक्शन क्या होते हैं, इनके बारे में देखेंगे, इनके इंटीग्रेशन के बारे में देखेंगे। इंटीग्रेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, ये तो आपने क्लास ट्वेल्थ में भी किया कि ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का इंटीग्रेशन कैसा किया जाए, है ना। तो यहाँ पे सारे के सारे सारे टॉपिक है इंटीग्रेशन के और ये पूरे इंपॉर्टेंट है, इसमें से कुछ भी आ सकता है छह नंबर के लिए। इंटीग्रेशन और डेरिवेटिव ऐसे टॉपिक है जिसमें कि कई सारे अनंत एग्जाम्पल एक टॉपिक के ऊपर हजार क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं और अपने मन से बनाए जा सकते हैं। तो आपको ये Syllabus है मैथ, मैथ, मैथमेटिक्स टू का, जो कि आपको ध्यान में आ, आ चुका होगा। देखो सबसे पहले कोई भी Syllabus, अगर कोई भी आप पढ़ाई कर रहे हैं तो सबसे पहले Syllabus की शुरुआत करो। अगर आप कोई भी सेमेस्टर में, first year, second year, final year में कोई भी सेमेस्टर में और आप ये वीडियो देख रहे हैं, तो सबसे पहले मैं आप सभी को एक बात बोलना चाहूँगा कि आप सबसे पहले किसी भी एग्जामिनेशन में अगर आप हो, किसी भी सेमेस्टर में आप हो, किसी भी ईयर में आप हो, तो सबसे पहले Syllabus को देखो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को देखो, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। तो Syllabus आपने जान लिया है, Syllabus अगर आपने जब तक Syllabus नहीं जाना तो आप अधूरे हैं समझ लो, आपकी पढ़ाई कोई मतलब की नहीं है। आप डायरेक्ट पढ़ाई कर रहे हैं, बस पास होने के लिए पढ़ाई कर रहे हैं, आप एक्चुअल पढ़ाई नहीं कर रहे, है ना। तो बहुत सारे लोगों का एम है बस पास करना है, डिग्री लेना है, बाकी तो पानी पूरी का ठेला डालना है, ठीक है। लेकिन हमको ऐसा नहीं करना है, हमको पास होना है, डिग्री लेना है, अच्छे से एजुकेटेड बनना है, क्योंकि हमारे पेरेंट्स उसके पीछे खर्चा करते हैं और बहुत आगे जाके हमें बहुत अच्छे प्रोफेशनल लेवल के काम करने हैं, है ना, ना कि अनप्रोफेशनली कुछ भी हम लोगों को डाल देना है और फिर हमारी ज़िंदगी चल रही है। नहीं, हमें थोड़ा सा अच्छे लेवल पे सोचना पड़ेगा अपने इसके बारे में। तो चलिए यहाँ तक के लिए आप, मुझे ऐसा लगता है कि यूनिट नंबर वन, टू, थ्री और फोर के सारे आप लोगों को समझ में आ चुके होंगे कि Syllabus क्या है, सब टॉपिक्स क्या है, कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। अगले लेक्चर में मिलेंगे बहुत जल्द, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। साथियों, हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड करना ना भूले। धन्यवाद आप सभी का।